अर्विंद केजरेवाल के उपर अब उनके अपनों का ही भरोसा नहीं रहा। और अब ऐसा लग रहा है कि अर्विंद केजरेवाल के उपर निशाना भी अपने साध रहे हैं और उनी के चलते आम आदमी पार्टी क्या खत्म भी हो जाएगी। देखें बड़ी बात ये है कि राजकुमार आनन्द जो कि दिल्नी में साथ मंत्राले समाल रहे थे उन्होंने स्तीफ़ा दे दिया है आम आदमी पार्टी से भी स्तीफा दे दिया है अपने मंत्री पद से भी स्तीफा दे दिया है तो पहला विकेट आम आदमी पार्टी का डाउन हो चुका है और आब इसके बाद कयास ये लगाये जा रहे हैं कि राजकुमार आनंद के बाद कहीं अगला नंबर किसी दूसरे मं जल्दी ही तो नहीं लगने वाला है बड़ी बात यह कि राजकुमार आनंद ने इस तीफा देते वक्त न सिर्फ आम आदमी पार्टी के उपर निशाना साधा इशारो इशारो में अरविंद केजरिवाल को भी उन्होंने कटगरे में खड़ा कर दिया अरविंद केजरिवाल वह सबसे पहले वह आपको बताती होु उनकी तरफ से कहा गिया कि आम आदमी पार्टी जब सत्ता में आई थी तो उएक आगया था बाजनीती तो नहीं बदलें यह नेता जरूर बदल गये अब नेता जरूर बदल गए ये कौन से नेता हैं कयास लगाना बहुत मुश्किल नहीं है आगे उन्होंने का कि आपका जनम ही आम आदमी पार्टी का जनम ही ब्रश्टाचार के खिलाफ आंदोलन लड़ने के बाद हुआ था पर दुर्भागिस से आज आम आदमी पार्टी ब्रश्टाचार के दलदल में फस गई है तो अरविंद केजरिवाल के उपर भी निशाना और आम आदमी पार्टी को भी कटगरे में खड़ा करना दोनों बात राज कुमार आनंद ने एक साथ कर दी फिर खुद को बचाया खुद को बचाते हुए उन्होंने ये कहा कि सरक बहुत पुराने नेता गरीबी से जिनका तालुक था उन्हें भी अब ईडी परिशान करी और कुछ पुराने मामलों में उन्हें फसाया जा रहा है वो राजकुमार आनंद की तरफ ही इशारा कर रही थी तो पार्टी तो राजकुमार आनंद के साथ खड़ी दिखाई दी मंत्री पार्टी सब छोडने का जिक्र प्रेस कॉंफरेंस करके बाकाइदा किया गया अच्छा अब बड़ी बात यह कि आतिशी के ओपर भी शिकंजा ईडी का तो कसी चुका है गोर करने वाली बात यहाँ पर यह है कि राजकुमार आनंद पर जब ईडी का छापा पहले प चापाई नहीं ही हुई होगी क्योंकि भाय डर किसी को भी अगर आज के समय में तो वो प्यमले के ही तहत कारवाई ना हो जाए इसके ओपर है दूसरी बड़ी बात यह कि सिर्फ एडी की kaरवाई के डर से कोई भी नेता आव् आदमी पार्टी का अभी पार्टी छोड़न है उनके लिए फिलाल किये मौझूदा दौर में और लोगसभा चुनाव भी ऐसे में नस्दीक है तो राचकुमार आनंद पर ED का शिकंजा इसे बेचा जा सकता था आम आद्मी पार्टी की तरफ से और ये उनको सूट करती हुई मौझूदा दौर की पॉलिटेक्स भी है कोई नेता अगर रिजाइन कर दे तो ऐसा तो नहीं कि पार्टी ने संपर्क नहीं किया होगा या उसने किसी को बताया नहीं होगा तो रोकने की कोशिश भी जरूर की गई होगी ये बाते आगे चंचंकर सामने आएंगी बावजूद इसके राचकुमार आनंद की तरफ से अगर इस्तीफा दिया गया है मैंने आपको बताया भय तो नहीं होगा क्योंकि PMLA का मामला है नहीं और ये सूट करती वे राजनीती भी है राचकुमार आनंद के लिए भी क्योंकि आम आदमी पार्टी है केजरी बाल है तब ही वो हैं तो ऐसी इस्तिती म अगर रिजाइन किया गया है तो इसका मतलब साफ है कि अरविंद केजरी बाल के अपने अब उनका साथ छोड़ रहे हैं और ये लोगसभा चुनावों में उनकी इमिज को डेंट करती हुई एक और तस्वीर होगी लोगसभा चुनाव में अगर अपने साथ छोड़ रहे ह और खुद को पाक साफ दिखाना केजरी बाल के लिए मुश्किल हो जाएगा क्योंकि विपक्ष अगर निशाना साथ रहा है विपक्ष की तरफ से बयानबाजी की जा रही है या कट घरे में खड़ा किया जा रहा है तो वहां तक तो जनता मान भी ले लेगन अगर अपने ह तो नहीं बदली हाँ राजनेता जरूर बदल गए तो फिर यहां पर सफाई देना और बिंद केजरी बाल के लिए आम आदमी पार्टी के लिए दोनों के लिए मुश्किल होगा राचकुमार अनंद का पार्टी छोड़ना आपकी नजर में क्या है और बिंद केजरी बाल क झाल के के लिए जरूर में क्या है और बाल के लिए तो अजरू झाल के याम आदमें के लिए अनंद के लिए मुशंब पार बिंद के लिए मुश्किल होगा राचकुमार राचकुमार आधक राम झाल झाल